नागरिकता संसोधन कानून का मुद्दा अभी पूरी तरह सांत भी नहीं हुआ था कि ग्रह मंत्रा लेने पाकिस्तान बंगला देश और अफगानिस्तान के नागरिकों को लेकर एक और बड़ा आदेश जारी कर दिया है खासपाती यह है कि ग्रह मंत्री अमित्सा के कारियल लेने 70 साल पुरा ने उस आदेश को रद कर दिया है जिसमें चीन सईथ इन देशों के नागरिकों को बिना अनुमति के परवतर रोहन की छूट मिली हुई थी ग्रह मंत्रा लेने उक्ता देश में संसोधन करते हुए नया आदेश जारी किया है जिसके अनुसार चीन, पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बंगला देश के सभी नागरिकों को भारत के किसी सिखर पर परवतर रोहन से पहले अनुमति लेनी होगी साथ ही उन्हें भारत परवतर रोहर फाउंडेशन द्वारा निर्धारित विशेस मार्गों का पालन करना होगा चोकाने वाली बात यह है कि यह आदेश इनी चार देशों के नागरिकों पर लागू होगा दुनिया के अन्य देशों के नागरिकों के लिए इसमें कोई बदलाव नहीं किया गया है यानि उन्हें इसमें पूरी छूट दी गई है बड़ी बात यह है कि इन चार देशों के अन्य देशों में रहने वाले परवाशियों पर भी यह नियम लागू होगा गोर तलब है कि भारत ने देश बर में 137 सिखरों को परवत रोहन के लिए खोला था इन सिखरों में सिक्किम, कंचन जंगा और नेपाल पीक, उत्राखंड में गरूर परवत और पूर्वी दूनागिरी जम्मु कस्मीर में, माउंट कैलास और हिमाचल परदेश में मुलिक का सामिल है भारत में ऐसे करीब 200 सिखर है इसका मतलब यह है कि इन देशों के एजेंट भारत मुसलमानों का सहयोग पाकर जिस प्रकार भारत को ऐस्तिर करने की कोशी से कर ले थे अब उन पर प्रोक्स रूप से लगाम लगाने की तयारी हो रही है भारत के वे मुसलमान जो ऐसे तत्वों को सरन देते हैं अब उन पर भी सिकंजक कसने लगेगा क्योंकि इन देशों से आने वारे एजेंट अधिकतर प्रवतरोई के रूप में भारत आते हैं गर्यमंत्राली ने कल से ही यह आदेश तत्काल परभाव से लागू कर दिया है साथ ही खुपिया विवाग को आदेशित किया है कि वे पता लगाए कि इन मुसलिम देशों से आए लोग भारत के किस-किस मुसलमान के यहां ठेरे हैं अब जो भी भारत मुसलमान इन देशों के लोगों का सुप्चन तक बनेगा उस पर भी बड़ा एक्षन लिया जाएगा खबर यह भी है कि भारत में पाकिस्तान समर्थक ऐसे मुसलमानों पर खुपिया विवाग अपनी पैनी नजर बनाए हुए है क्योंकि उन्हे संदे है कि विदेशी एजेंट भारत मुसलमानों को आके करके नागरिकता संसोदन एक्ट पर अपनी साजिस को अंजाम दे रहे हैं